अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अब्दुल वसीम, रुसेला रियल्टी से मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ नोबल स्काई, अब तक का mumbra का most premium and luxury product। काम चालू है ऑलरेडी, 8 महीने हो गए काम चालू होके। 1 BHK 2 BHK configuration है, 38 लाख से ऑनवर्ड से स्टार्ट होता है। बैंक ब्याज सूद इंटरेस्ट वगैरह की लोन की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेक फेसिंग अपार्टमेंट है, 25 स्टोरी है। मोर इन्फॉर्मेशन के लिए नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। Thank you.
Bhiwandi पडघा की हिंदू धर्म सभा में टी राजा सिंह के बोल, अगर भाजपा 400 पार हो जाती तो भारत हिंदूराष्ट्र हो जाता। मैं rafique kamdar, Hindustani reporter में आपका स्वागत है। 16 जून रविवार Bhiwandi से सटे हुए पड़घा में हिंदू धर्म सभा का आयोजन किया गया। विभिन्न साधु संत इस सभा के लिए आए थे। वहीं इसमें मुख्य वक्ता के तौर पर तेलंगाना के भाजपा के विवादास्पद विधायक टी राजा सिंह को भी बुलाया गया था। टी राजा सिंह ने यहां पर अपना भाषण किया। चिर परिचित अंदाज में टी राजा सिंह ने फिर एक बार मुसलमानों को निशाना बनाया, इस्लाम धर्म को निशाना बनाया और लैंड जिहाद, लव जिहाद, वक्फ बोर्ड रद्द करना, वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टियों को कब्जा करना आदि बातें करते हुए उन्होंने कहा कि इस बार अगर भाजपा 400 पार हो जाती लोकसभा चुनाव में तो भारत हिंदू राष्ट्र बन जाता। ये एक ऐसा बयान है जो सीधे सीधे संविधान को धता बता रहा है, सीधे सीधे संविधान का मखौल उड़ा रहा है। अब देखना यह है कि Bhiwandi पुलिस इस पर क्या कार्रवाई करती है, क्योंकि इस धर्म सभा में टी राजा सिंह को बुलाने का विरोध किया था नवनिर्वाचित सांसद सुरेश म्हात्रे उर्फ बाल्या मामा ने। वहीं टी राजा सिंह ने अपने भाषण में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को उद्देशित करते हुए कहा कि वो मलंगगढ़ मुक्ति क्यों नहीं करवा रहे, दरगाह बता करके हिंदुओं का मखौल उड़ाया जा रहा है और 100 से ज्यादा छत्रपति शिवाजी महाराज के किलों पर जो मस्जिद दरगाहें बनी है उन पर कार्रवाई करके उन्हें हटाया क्यों नहीं जा रहा है। तो ऐसे कई विवादास्पद वक्तव्य किए अपने भाषण में टी राजा सिंह ने। अब देखते हैं पुलिस क्या कार्रवाई करती है। देखिए टी राजा सिंह का यह भाषण।
Mumbai जैसे क्षेत्र में बड़े बड़े कॉस्टली लैंड पर कब्जा, जहां देखो वहां पर पंक्चर की दुकान लगाकर कब्जा। अरे जगहें तो कब्जा हो रही है, ये दिख रहा है। अरे मेरे छत्रपति शिवाजी महाराज ने 370 किले जीते हैं, उन 370 किलो में 100 किलो ऐसे हैं जहां पर किसी फकीर की दरगाह या मस्जिद बन चुकी है। मेरे मित्रों, मैं आज ASI department से पूछना चाहता हूं कि अगर हिंदू उस किले पर भगवा झंडा, छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती पर हिंदू झंडा लेकर जाता है तो उस हिंदू के ऊपर गुनाह दाखिल करते हैं।
और वही मुसलमान अगर किसी फकीर के ऊपर कपड़ा चढ़ाने जाता है तो उसका स्वागत करते हैं। मैं हमारे मुख्यमंत्री जी को कहना चाहूंगा कि चुनाव बहुत नजदीक है, यहाँ पर कब है चुनाव? नवंबर दिसंबर। उससे पहले ये 100 किलो पर जिन लोगों ने कब्जा किया है उसको साफ कर दे। छत्रपति शिवाजी महाराज के किले पर हरा कपड़ा नहीं दिखना चाहिए, सिर्फ भगवा ही भगवा दिखना चाहिए। ये मैं हमारे देवेंद्र भैया जी से और मुख्यमंत्री से निवेदन करना चाहूंगा। इनकी जमीन बचाने के लिए 1950 में एक एक्ट बनाया वक्फ बोर्ड, और उसको इंप्लीमेंट किया 95 में। लगभग मेरे मित्रों, हमारे केवल Maharashtra में वक्फ बोर्ड के नाम पर 1 लाख एकड़ जमीन है मेरे मित्रों। कितनी? 1 लाख एकड़ जमीन। पुणे में 9,300 एकड़, नागपुर में 9,200 एकड़, नासिक में 8,400 एकड़, कोंडाना में 6,000 एकड़, अमरावती में 2,800 एकड़, संगली में 2,500 एकड़, ऐसे करके करके 1 लाख एकड़ जमीन इन वक्फ बोर्ड वालों के पास है, केवल Maharashtra में। मेरे मित्रों, अगर हम पूरे भारत की अगर हम बात करें मेरे मित्रों, तो पूरे भारत में लगभग 18 एकड़ यानी 18 लाख एकड़ जमीन एक डिफेंस के पास है, 12 लाख एकड़ रेलवे के पास है, तो सिर्फ वक्फ बोर्ड के पास 10 लाख एकड़ जमीन है मेरे मित्रों पूरे भारत में। मैं हमारे प्रधानमंत्री जी से निवेदन करना चाहूंगा और हमारे एकनाथ जी से निवेदन करना चाहूंगा कि ये वक्फ बोर्ड एक्ट को खत्म किया जाए और जहां जहां पर वक्फ बोर्ड का लैंड है वहां पर हॉस्पिटल बनाया जाए हिंदुओं के लिए। जहां पर वक्फ बोर्ड का लैंड है वहां पर स्टेडियम बनाया जाए हिंदुओं के लिए, कॉलेज बनाया जाए हिंदुओं के लिए। अरे जिनको घर नहीं है उनके लिए घर बनाया जाए हिंदुओं के लिए, क्योंकि ये जगह इनके बाप की नहीं है मेरे मित्रों।
ये जगह हमारी है, हिंदुस्तानियों की है और हिंदुओं की है मेरे मित्रों। अगर ये एक्ट खत्म नहीं हुआ, इस एक्ट को इतना मजबूत कर दिया गया, ये शेड आप देख रहे होंगे, अगर कोई भी वक्फ बोर्ड का मेंबर कह दे कि ये वक्फ बोर्ड का लैंड है, तो भारत का कोई भी कोर्ट, कोई भी अदालत, कोई भी सरकार, हमें सरकार की निंदा नहीं करना है, लेकिन हमें सरकार के हाथ मजबूत करना है। और हमारे एकनाथ शिंदे जी जो हिंदूवादी मुख्यमंत्री है, उनको कहना है इस मंच के माध्यम से कि Maharashtra का ही नहीं पूरे भारत का हिंदू आपके साथ है, मुक्त करिए मलंगगढ़ को। शिंदे जी, किसका डर है? किसका डर है? अरे हमारी सभाओं को रोका जा रहा है, किसका डर है? हमारे ऊपर एफआईआर की जा रही है, किसका डर है? हमें Maharashtra में आने से रोका जा रहा है, किसका डर है? शिंदे जी डरो मत, हम आपके साथ हैं। जब बुलाओगे तब हम आपके पास आएंगे, जहां बोलोगे वहां जाएंगे, जिस क्षेत्र में बोलो उस क्षेत्र में जाकर रहकर आपके हाथ मजबूत करने का काम करेंगे। भले ही आपके आजू बाजू कुछ सेकुलर कीड़े मकोड़े बैठ गए होंगे, लेकिन उन कीड़े मकोड़ों के बारे में मत सोचो। जो हिंदू हित की बात करेगा वही Maharashtra पर राज करेगा, ये बात ध्यान रख लेना। हिंदू मुस्लिम भाई भाई, अरे बोलने वालों याद रखना, आज हम लव जिहाद की पीड़ा से रो रहे हैं। लव जिहाद पर प्रतिबंध लगे, कानून बने Maharashtra में, ये सरकार को चीख चीख कर Maharashtra का हिंदू कह रहा है, लेकिन पता नहीं क्यों अब तक Maharashtra में लव जिहाद के ऊपर, धर्मांतरण के ऊपर, लैंड जिहाद के ऊपर, गौ हत्या के ऊपर कानून क्यों नहीं बन रहा है, ये अफसोस होता है। अरे आज हम डंके की चोट पर कहते हैं, हम हिंदू अगर इकट्ठा हो जाए तो हिंदू राष्ट्र बनेगा, ये हम चीख चीख के कह रहे थे। लेकिन आज नहीं लगता है, नहीं लगता है हमें कि हम हमारे भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कर सकते हैं। अब नहीं लगता है मेरे मित्रों। भले ही ये धर्म सभा है, लेकिन चुनाव की दृष्टि में भी हमें देखने और समझने की आवश्यकता है कि हमारा हिंदू किस प्रकार से बढ़ गया और लव जिहादी किस प्रकार से इकट्ठा हो गया, ये सोचने और समझने की आवश्यकता है मेरे मित्रों। अगर इस बार चुनाव में अगर हम 400 पार कर देते हैं तो हिंदू राष्ट्र घोषित हो जाता मेरे मित्रों।